मश्कार दोस्तों, M-Docs, Virtual Emergency Department की तरफ से मैं आज आप लोगों को डेंगू के बारे में कुछ important जानकारी देना चाहता हूँ बारिशों का मौसम है और डेंगू के cases लगातार बढ़ रहे हैं इस मौसम के अंदर patients जो हैं OPDs में और emergency में रश कर रहे होते हैं पैनिक स्टेट में, anxiety स्टेट में जब उनको कोई भी प्रकार का बुखार आता है तो यह जानना हमारे लिए जरूरी है कि डेंगू के अंदर हमें कब hospital में या emergency में दिखाना है और कब आप पैनिक ना करें तो डेंगू जो है एक प्रकाल का viral fever है बहुत सारे cases के अंदर डेंगू एक simple viral fever की तरह ही बिएव करता है उसके अंदर patients को बुखार रहता है जो की तीन से साथ दिन तक usually रहता है और बुखार कई बार high grade भी होता है लेकि उसके साथ बदन में दर्द, जोडों में दर्द, यह सब चीजें सरदर्द यह भी सब हो सकता है इसमें कोई भी घबराने वाली सिती नहीं होती आपको बुखार कम करने की दवाई जैसे पैरसिटम और वगरा लेनी है और यूजिली आप ठीक हो जाता है लेकिन WHO कुछ warning science के बारे में हम लोगों को बताता है ठीक है अगर आपको किसी भी प्रकार का बुखा रहे हैं तो आप घबराये में हमारे वर्चुल एमर्जेंसी डिपार्टमेंट नंबर 99-114, 21-14 पे आप एक वर्चुन कंसल्टेशन ले सकते हैं अगर आपके बुखार में कोई warning signs and symptoms नहीं होगे तो हमारे डॉक्टर्स आपको एक prescription dispatch कर देंगे test के साथ और आप OPD में consult कर सकते हैं lab reports के साथ और अगर in case कोई भी serious signs and symptoms consultation में identify होते हैं तो हम लोग आपको hospital में admit होने की सला देंगे और in case ambulance की अवशकता होगी to ambulance we provide कर सकते हैं so stay safe stay healthy and enjoy the rain